Hi friends, how is life? दोस्तों, अगर ENGLISH अच्छी तरह से बोलनी हो तो हमें अलग-अलग तरह के वर्ड्स की मीनिंग आती रहनी चाहिए। अगर हमें अलग-अलग प्रकार के वर्ड्स की मीनिंग आती रहेगी तभी ही हम हर सिचुएशन में ENGLISH बोल सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम फिर एक vocabulary की क्लास करने जा रहे हैं और उसमें हम सीखेंगे vocabulary death and related words, यानी मृत्यु से संबंधित शब्द। ये दोस्तों आज हम सीखेंगे क्योंकि मेरे कई सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे कहा कि सर इससे रिलेटेड वर्ड्स जो हैं, Death से रिलेटेड वर्ड्स की हमको बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो आ, मैंने कहा कि क्यों ना एक क्लास में इसके ऊपर दे दूं जिससे कि आप सभी लोगों को इसका पता चल सके और आप ENGLISH बोलने में जब भी ऐसे वर्ड्स की आपको ज़रूरत पड़े तो आपका काम हो जाए और आप ENGLISH बोल सकें। तो दोस्तों, अब मृत्यु तो अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन जीवन की कड़वी सच्चाई है, मरना तो सबको है ही एक दिन। हम दरअसल एक यात्रा करते हैं और इस पृथ्वी पर आना एक यात्रा करने के बराबर है, एक, एक पड़ाव है। इस पड़ाव के बाद जब यहाँ का पड़ाव ख़त्म होता है तो फिर हम दूसरे पड़ाव पर जाते हैं, इसलिए मृत्यु से घबराना नहीं चाहिए। तो खैर, तो आज हम Death से रिलेटेड वर्ड्स एंड फ्रेजेस या सेंटेंसेस जो भी यूज़ हो सकते हैं उनके बारे में आज हम सीखेंगे, जिससे कि हमको ENGLISH बोलने में आसानी हो। तो दोस्तों, जो सबसे पहला वर्ड है वो है Death। ये वर्ड आप जानते ही हैं पहले से। Death नाउन होता है, ये एन लिखा है मैंने, इसका मतलब है कि ये एक नाउन है, यानी ये एक नाउन की तरह यूज़ होता है सेंटेंस में, और इसकी मीनिंग है मृत्यु हिंदी में, नहीं तो मौत भी आप इसको बोल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, तो ये बहुत ही कॉमन वर्ड है, ये वर्ड लगभग सभी लोगों को पता होता है। उसके बाद दोस्तों ये वर्ड Demise, अगर आप इसकी स्पेलिंग देखेंगे तो स्पेलिंग है D E M I S E, demise, और ये भी एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है सेंटेंस में, और इसका भी सेम मीनिंग है दोस्तों, मृत्यु या मौत। तो Death या Demise का सेम मीनिंग है और ये दोनों नाउन है। उसके बाद दोस्तों डाई, अब डाई एक वर्ब की तरह यूज होता है सेंटेंस में। डाई का मतलब है मरना या मर जाना या मृत्यु हो जाना, ये सारी डाई की मीनिंग है और ये एक वर्ब है। ऊपर वाले दोनों वर्ड्स नाउन थे और ये जो वर्ड है ये एक वर्ब है, एक क्रिया की तरह सेंटेंस में यूज होता है। उसके बाद दोस्तों एक फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब का लिखा है मैंने, फ्रेजल का पी एच और वर्ब का V. Phrasal verb pass away, pass away का भी मीनिंग है दोस्तों मर जाना या मृत्यु हो जाना या मौत हो जाना। तो फ्रेजल वर्ब मुझे उम्मीद है दोस्तों आप जानते होंगे, एक वर्ब प्लस प्रेपोजिशन को ही फ्रेजल वर्ब कहते हैं। फ्रेजल वर्ब्स वैसे ENGLISH में काफ़ी इफेक्टिव चीज़ है। अगर आपको सौ डेढ़ सौ फ्रेजल वर्ब्स आते हैं, पचास साठ भी अगर आते हैं आपको फ्रेजल वर्ब्स, तो आप काफ़ी अच्छी ENGLISH बोल सकते हैं। तो ये एक Pass Away एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मीनिंग है मर जाना है, मृत्यु हो जाना। उसके बाद दोस्तों डेड, वर्ड डेड, तो डेड एक एडजेक्टिव है, इसका मीनिंग है मृत, यानी कि जो मर चुका है, जो मृत हो चुका है उसको डेड बोलते हैं। जैसे बोलते हैं सेंटेंस में ही is dead, तो उस तरीके से। तो दोस्तों ये एक एडजेक्टिव है, एक विशेषण की तरह यूज होता है। उसके बाद है दोस्तों एक वर्ड, अगर आप इसकी स्पेलिंग देखें D E C E A S E T, जनरली इसको हम लोग डिसीज्ड करके पढ़ते हैं, लेकिन इसका जो करेक्ट PRONUNCIATION है, क्योंकि मैं PRONUNCIATION पर बहुत ध्यान देता हूँ कि हमें शुद्ध उच्चारण करना चाहिए शब्दों का, तो इसका जो करेक्ट PRONUNCIATION है वो दोस्तों ऐसे है, डिसीस्ड। तो दोस्तों यहाँ डी से ड नहीं बन के ट बन, बनेगा। तो ये डी से कब कब ट बनता है, अगर आप ये भी सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है लर्न PRONUNCIATION, PRONUNCIATION सीखें। उसमें एक मेरा वीडियो लेक्चर है जिसे मैंने बताया कि डी को कब कब ट बोलते हैं। तो अगर आप वो वीडियो देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि डी को ट पढ़ने के रूल्स कौन-कौन से होते हैं। तो दोस्तों इसको हम पढ़ेंगे डिसीस्ड, और ये एडजेक्टिव भी होता है और ये नाउन भी होता है, दोनों ही तरीकों से सेंटेंस में यूज़ होता है। और मीनिंग इसकी भी है मृत, यानी कि मरा हुआ। तो डेड या डिसीज्ड की सेम मीनिंग है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों एक और वर्ड है Expire. Expire का भी मीनिंग है मर जाना या मृत्यु हो जाना। ये भी एक वर्ब है, वर्ब यानी क्रिया की तरह काम करता है सेंटेंस में। अगर दोस्तों आपको इसका करेक्ट PRONUNCIATION सीखना है, शुद्ध उच्चारण, तो यहाँ मैंने लिखी है इसकी, इसका PRONUNCIATION लिखा है मैंने। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये ऐसे है वर्ड, इक्स पा के बाद ई है, आधा अ है, और र जो है वो मैंने ब्रैकेट में डाला है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर आप ब्रिटिश ENGLISH में बोलना चाहते हैं, दुनिया में भी ब्रिटिश और अमेरिकन दोनों ENGLISH चल रही हैं, तो अगर आप इसको ब्रिटिश ENGLISH में बोलना चाहते हैं तो इस र का उच्चारण आपको नहीं करना चाहिए। ब्रिटिश ENGLISH में ये होगा Expire, र नहीं पढ़ेंगे। और अगर अमेरिकन ENGLISH में पढ़ना हो तो र पढ़ते वक्त जीभ को ऐसे मोड़ लेना चाहिए और बोलना चाहिए Expire. तो इसीलिए मैंने दोस्तों र को ब्रैकेट में लिख दिया है कि अगर ब्रिटिश ENGLISH में बोलना हो तो इस र का उच्चारण नहीं करेंगे और अमेरिकन में बोलना हो तो करेंगे। तो ये तो उच्चारण की बात हुई। वर्ड है Expire और इसका मीनिंग है मर जाना, और ये भी एक वर्ब है। उसके बाद दोस्तों जब लोग मर जाते हैं तो या तो उनको चिता पर जलाया जाता है, उनका दाह संस्कार किया जाता है, या उनको कब्र में दफनाया जाता है। तो चिता के लिए वर्ड है पायर। तो ये लिखा है मैंने दोस्तों P Y R E, pyre. इसमें भी र को मैंने ब्रैकेट में लिखा है, यानी ब्रिटिश ENGLISH में अगर इसको पढ़ना हो तो र को नहीं पढ़ेंगे और पढ़ेंगे पायर। और ये एक नाउन की तरह यूज़ होता है, इसका मीनिंग है चिता, जिस पर लिटाते लोगों को जलाने के लिए, दाह संस्कार, संस्कार करने के लिए। और तो ब्रिटिश ENGLISH में पढ़ेंगे पायर और अमेरिकन ENGLISH में पढ़ेंगे फायर। तो अमेरिकन ENGLISH में र बोलते वक्त मुंह के अंदर जीभ को ऐसे मोड़ लेना चाहिए, तभी ही शुद्ध र का उच्चारण निकलता है, पायर। तो पायर या पायर। उसके बाद दोस्तों इसका मीनिंग है चिता। उसके बाद दोस्तों फ्यूनरल। अगर आप स्पेलिंग को देखें, F U N E R A L, funeral. Funeral का मतलब है दोस्तों अंतिम संस्कार। ये अंतिम संस्कार जो होता है, जनरली फ्यूनरल वर्ड का इस्तेमाल क्रिश्चियंस करते हैं, ईसाई लोग करते हैं। ईसाइयों में जब मृत्यु हो जाती है तो एक एक सभा, एक मीटिंग की तरह एक आयोजन रखते हैं वो लोग, एक मीटिंग करते हैं, उसमें मृतक के सभी घर के लोग, परिवार के लोग, उन, उनके जो दोस्त हैं वो सभी लोग आते हैं, सभी मृतक के बारे में कुछ कुछ बोलते हैं, एक सेरेमनी टाइप से करते हैं वो। तो जनरली वो जो अंतिम संस्कार होता है उसको फ्यूनरल कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों आते हैं दूसरे कुछ एक वर्ड्स पर जो मृत्यु से जुड़े हुए वर्ड्स हैं। जैसे दाह संस्कार जब हम करते हैं किसी का मृत्यु होने के बाद, यानी कि जब जलाते हैं, दूसरे शब्दों में कहूँ तो, तो उसको कहा जाएगा दोस्तों cremate. C R E M A T E, cremate ये एक वर्ब है और इसका मीनिंग है दाह संस्कार करना। क्रिमेट, दाह संस्कार करना। अच्छा दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर एक बात बता दूं कि मैंने इसको क्रिमेट नहीं लिखा, मैंने इसको लिखा है क्रिमेट। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक ई भी लिखी है मैंने इसमें, क्रिमेट। ऐसा इसलिए लिखा है दोस्तों क्योंकि ये जो है जिसको हम ए समझते हैं, ए, वो असल में ए नहीं होता, ए ही होता है। उसका जो शुद्ध उच्चारण है, ये बात हमारे अपने देश में बहुत कम ही लोग जानते हैं। जिसको हम ए समझ, हमको बचपन से सिखाएगा ना ए बी सी डी, तो वो एक्चुअली वो ए नहीं होता, ए ही होता है। तो इसका शुद्ध उच्चारण है क्रिमेट। जैसे चेहरे को फेस नहीं बोल के बोलना चाहिए, फेस। तारीख को डेट नहीं बोल के बोलना चाहिए, डेट। दोस्तों अगर आप ये सीखना चाहते हैं कि जो इंग्लिश में जो अल्फ़ाबेट है ए से लेकर के जेड तक, उसका सही उच्चारण क्या है, अगर आपको ये सीखना हो तो मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है स्पोकन इंग्लिश लेसन्स। उसमें जो पहला लेसन है वो अल्फ़ाबेट का मैंने उसमें दिया है। उसमें जा कर के अगर आप जा कर के देखेंगे उस वीडियो को तो आपको ए से लेकर के जेड तक का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या होता है ये मैंने बताया, तो आपको पता चल जाएगा। तो क्रिमेट का मीनिंग है दाह संस्कार करना, और ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रक्रिया है दाह संस्कार करने की, दाह संस्कार जो काम होता है उसको क्रिमेशन बोलते हैं दोस्तों, क्रिमेशन। और क्रिमेशन एक नाउन है और इसका मीनिंग है दाह संस्कार। तो क्रिमेट इसका वर्ब है जिसका मीनिंग है दाह संस्कार करना, और क्रिमेशन एक नाउन है जिसका मीनिंग है दाह संस्कार जो किया जाता है। उसके बाद है दोस्तों अब दफनाने पर आते हैं। जैसे कुछ धर्मों में दफनाते हैं, कुछ धर्मों में दाह संस्कार करते हैं, कुछ धर्मों में दफनाते हैं। तो दफनाने के लिए जो वर्ड है वो है बी यू आर वाई. दोस्तों ये वर्ड, इस वर्ड का उच्चारण आपको अच्छी तरह से सीखना चाहिए क्योंकि बहुत लोग तो इसको पढ़ेंगे ब्यूरी और कुछ लोग इसको पढ़ते हैं बरी। ये दोनों ही गलत उच्चारण है। इसका शुद्ध उच्चारण है बैरी, बैरी। और ये एक वर्ब की तरह यूज होता है और उसका मीनिंग है दफनाना, बैरी। याद रहेगा दोस्तों आपको, बैरी यानी दफनाना। न ब्यूरी पढ़ना है न बरी पढ़ना है, बैरी पढ़ना है, बैरी। उसके बाद दोस्तों अब ये जो दफनाने का जो काम होता है, दफनाने की जो प्रक्रिया होती है उसको बोलते हैं बैरियल, बैरियल। इसको भी दोस्तों ब्यूरियल नहीं पढ़ना है।
बैरियल, और ये एक नाउन है और इसका मीनिंग है दफनाने की प्रक्रिया। ये जो काम होता है दफनाने का उसको बैरियल कहा जाएगा। दोस्तों दफनाते कहाँ है? कब्र में दफनाते हैं, तो कब्र को कहा जाता है ग्रेव। अब यहाँ भी मैंने ई रखा है बीच में, ग्रेव, ग्रेव नहीं लिख रहा मैं, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि जिसको हम ए समझते हैं असल में उसका उच्चारण ए नहीं होता, ए ही होता है, इसलिए इसको पढ़ा जाएगा ग्रेव। तो ग्रेव का मीनिंग है दोस्तों कब्र, और ये एक नाउन है, कब्र, ग्रेव। अब दोस्तों कब्रगाह जो होती है यानी या कब्रिस्तान जो होता है उसको बोलेंगे ग्रेवयार्ड। ये भी एक नाउन है, graveyard, G R A V E Y A R D, graveyard का मतलब है कब्रगाह, जहां दफनाते हैं लोगों को। और दफनाने की दोस्तों एक और भी जगह है, सेमेट्री। इसकी स्पेलिंग है दोस्तों C E M E T E R Y, और इसको पढ़ेंगे सेमेट्री। सेमेट्री इसका ब्रिटिश इंग्लिश में उच्चारण है और नाउन, नाउन की तरह यूज होता है और मीनिंग है कब्रगाह। लेकिन जनरली जो क्रिश्चियंस की जो कब्रगाह होती है, ईसाइयों की जो कब्रगाह होती है, उसको सेमेट्री कहा जाता है। ऐसा कोई रूल नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस ऐसे ही चली आ रही है। जो मुस्लिम्स की जो कब्रगाह होती है उसको ग्रेवयार्ड कहते हैं जनरली, और जो ईसाइयों की कब्रगाह होती है उसको सेमेट्री कहते हैं। उसके बाद है दोस्तों, अब जैसे शमशान है हिंदुओं का, जहाँ दफन जलाते हैं लोगों को, उसके लिए अगर आपको वर्ड चाहिए तो उसके लिए वर्ड है क्रिमेशन ग्राउंड। ये लिखा है दोस्तों क्रिमेशन, क्रिमेशन जो दाह संस्कार है, तो दाह संस्कार करने वाला स्थान क्रिमेशन ग्राउंड। क्रिमेशन ग्राउंड एक नाउन है और इसका मीनिंग है शमशान। उसके बाद है दोस्तों एक आपने देखा होगा फिल्मों में कि ईसाइयों में ऐसा होता है कि जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो एक गाड़ी पे मृतक को रखते हैं, मृत शरीर को एक गाड़ी पर रख करके कब्रगाह तक ले जाते हैं। वो जो गाड़ी होती है, लाश को ले जाने, शव को ले जाने वाली जो गाड़ी होती है, मृत शरीर को ले जाने वाली जो गाड़ी होती है, चाहे वो पहले तो वो घोड़ा गाड़ी होती थी, अब तो कार में ले जाते हैं, उस गाड़ी को हर्स कहा जाता है। Hearse, H E A R S E, hearse, ये एक नाउन है और इसका मीनिंग है शव गाड़ी, यानी कि शव को ले जाने वाली गाड़ी। उसके बाद दोस्तों एक और भी फ्रेज है, उसका वो है परफॉर्म द लास्ट राइट्स। यहाँ लिखा है मैंने परफॉर्म यानी कि करना, लास्ट राइट्स का मतलब है अंतिम संस्कार, जो अंतिम जो संस्कार होते हैं जो किए जाते हैं मृत्यु के बाद, तो परफॉर्म द लास्ट राइट्स का मतलब है अंतिम संस्कार करना। जैसे हम कहेंगे कि his last rites were performed या we performed their last rites, हमने उनके अंतिम संस्कार को पूरा किया। तो दोस्तों ये जो वर्ड्स हैं और ये जो एंड में जो मैंने फ्रेज लिखा, इनकी मदद से अब आगे से आपको कोई भी इस तरह का वर्ड बोलने की ज़रूरत पड़े तो हम बोल सकते हैं और अपनी बात दूसरों के सामने रख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इन वर्ड्स को सीखने के बाद आपको इंग्लिश बोलने में आसानी होगी। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में मैं आपको फिर एक नई और इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा। अगर कोई ऐसा टॉपिक है या कोई ऐसी vocabulary है या ग्रामर का कोई टॉपिक है या कोई ऐसा सेंटेंस है जो आपसे नहीं बन रहा और आप चाहते हैं कि मैं आपको एक वीडियो उस पर भी बना करके दे दूं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो मैं एक वीडियो उस पर भी बना करके आपको दे दूंगा, जिससे कि आप उस चीज़ को भी सीख सकें और समझ सकें और अपने बोलने में इस्तेमाल करें। Thank you very much. I will see in the next video. Bye bye.